नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। 12,460 शिक्षक भर्ती में स्कूल आवंटन को लेकर के चयनितों की तरफ से इको गार्डन में आयोजित की गई मीटिंग संपन्न हो चुकी है और मीटिंग में स्कूल आवंटन को लेकर के बड़ा फैसला लिया गया है। सभी चयनित साथियों तक इस महत्वपूर्ण जानकारी को अवश्य शेयर कीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और बात करेंगे 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों के स्कूल आवंटन को लेकर के महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं और आप सभी को अवगत भी कराया गया था कि 12,460 शिक्षक भर्ती में स्कूल आवंटन को लेकर के आगामी रणनीति तैयार करने को लेकर के मोहित द्विवेदी, अर्पित श्रीवास्तव, अन्य सभी साथी जो इस मामले में लीडिंग कर रहे हैं उनकी तरफ से आज लखनऊ के इको गार्डन में एक मीटिंग रखी गई थी और मीटिंग में प्रत्येक जनपद से दो चयनित साथियों को बुलाया गया था आगामी रणनीति पर विस्तार पूर्वक डिस्कशन करने तथा किस तरीके से आगे स्कूल आवंटन को लेकर के कार्रवाई सुनिश्चित की जाए जिससे विभाग जल्द से जल्द स्कूल आवंटन के लिए प्रोसेस शुरू करे। तो उसी को लेकर के स्कूल आवंटन पर आज की जो मीटिंग थी वो संपन्न हो चुकी है और मीटिंग में बड़ा फैसला लिया गया है जिसको आप सब सभी के साथ इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती आज हम सब लोगों की मीटिंग इको गार्डन में संपन्न हुई। जो लोग आए सबकी सहमति से आगे का निर्णय लिया जाएगा। सबके मन में जो बात थी सबने की, अब सबकी सहमति से दिन सोमवार 19 फरवरी को जितने नियुक्त अध्यापक हैं उन सभी को अपने नियुक्ति पत्र की फोटोकॉपी और एक एप्लीकेशन लेकर आना है कि हम सब ने प्राइवेट नौकरी छोड़ दी है, हमारे डॉक्यूमेंट जमा हैं, हम कहीं नौकरी कर नहीं सकते हैं, डॉक्यूमेंट नहीं है और नियुक्ति के बाद बिना परमिशन के कहीं जा नहीं सकते हैं, ऐसा मैटर उसमें रहे। बाकी सभी को मंत्री आवास पर 10 बजे सुबह आना है, जो दूर हैं रविवार को आ जाएँ, लेकिन समय का ध्यान रखना है कि 10 बजे सुबह सरकार से आवंटन करवाने के लिए अनुग्रह करना है और अर्जेंसी फाइल करे। अर्जेंसी फाइल करते हुए सुनवाई के लिए डेट लगाए और सुनवाई पर general solicitor general Tushar Mehta को खड़ा करे और हम सभी के लिए स्कूल आवंटन की परमिशन ले और जल्दी से जल्दी जब तक ये नहीं हो रहा है तब तक हम सभी को बीएसए ऑफिस में जो है अटैच कर दे और बीएसए हम सभी को अपने कार्यालय पर ज्वाइन कराएँ और सभी नियुक्त अध्यापक तैयार रहो। एक आवाज स्कूल आवंटन जल्द से जल्द हो, सभी को सोमवार को आना है। तो कुल मिलाकर के आप साथियों को बता दें कि 12,460 शिक्षक भर्ती में स्कूल आवंटन को लेकर के आगे की कार्रवाई सुनिश्चित करने को लेकर के आज जो लखनऊ के इको गार्डन में मीटिंग प्रस्तावित थी उस मीटिंग का समापन हो चुका है। मीटिंग में बड़ा फैसला लिया गया है कि 19 तारीख दिन सोमवार को सभी चयनित साथी 10 बजे लखनऊ पहुंचे और सभी को अपने ज्वाइनिंग लेटर के साथ लखनऊ पहुंचना है और उसके साथ एक एप्लीकेशन लेना है जिसमें इस मैटर को बताया गया है, उस तरीके से मैटर उस एप्लीकेशन में होना चाहिए। और बाकी चीज़ें सोमवार को सभी साथी 10 बजे पहुंच जाएं, जहां पर मंत्री जी के आवास पर सभी को 10 बजे पहुंचना है। जो दूर के जनपद से साथी हैं उन सभी साथियों से निवेदन है कि आपकी नौकरी के लिए ये बड़ा फैसला लिया गया है, आप सभी रविवार को ही लखनऊ के लिए निकल जाएं, क्योंकि सोमवार 10 बजे हर हाल में आप सभी को मंत्री आवास पर पहुंचना है। क्योंकि अब आप सभी को बता दें, अगर विभाग जिस तरीके से ढीला ढवाली कर रहा है स्कूल आवंटन को लेकर के और सुप्रीम कोर्ट का हवाला दिया जा रहा है स्कूल आवंटन पर, तो इसके लिए अब ये जरूरी हो जाता है कि सभी चयनित मिल करके एक बड़ा दबाव बनाए सरकार पर, जिससे सरकार जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई अनलिस्टेड मोड में चली गई है उसे पहले लिस्टेड कराए और उसके बाद अर्जेंसी फाइल करे और एफिडेविट लगाते हुए सुनवाई करा करके जो है आप सभी के स्कूल आवंटन को लेकर के परमिशन ले सुप्रीम कोर्ट से और उसके बाद जल्द से जल्द स्कूल आवंटन कराए। इसके लिए आप सभी साथियों को बता दें, सभी चयनित साथी जो 5000 से अधिक हैं उनको एकजुट होना होगा और एकजुट होकर के संगठित रूप से सोमवार 19 फरवरी आप सभी का आह्वान किया गया है लखनऊ पर, तो सभी चयनितों को लखनऊ पहुंचना है। कोई अब की बार बहानेबाजी नहीं चलेगी, नौकरी लेनी है, स्कूल आवंटन कराना है, तो इस बार आखिरी और अंतिम प्रहार कर दीजिए और जिसका रिजल्ट आप सभी के सामने होगा और बहुत ही बेहतरीन होगा। तो कुल मिलाकर के आज की मीटिंग जो है वो संपन्न हो चुकी है। अब 19 फरवरी की तैयारी के लिए सभी लोग कमर कस लीजिए और लखनऊ पहुंच जाएं, जितने भी हमारे चयनित भाई बहन हैं जिनको नियुक्ति पत्र मिल चुका है और स्कूल आवंटन का इंतजार है। बाकी की बातें आप सभी लोग 19 तारीख को आगे कार्रवाई सुनिश्चित करेंगे। फिलहाल आप सभी को 19 तारीख लखनऊ पहुंचने के लिए अपना नियुक्ति पत्र और एक एप्लीकेशन है जिसमें आप सभी को सारी चीजें मेंशन करते हुए उस एप्लीकेशन को तैयार करना है। तो कुल मिलाकर के ये महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है आज की मीटिंग में सभी अगुवाकारों की तरफ से और सभी जनपदों से आए हुए अभ्यर्थियों की तरफ से सर्वसम्मति से फैसला लिया गया है कि सोमवार को ये कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। उम्मीद है कि इस तरीके से संगठित रूप से अगर प्रयास किया जाएगा तो स्कूल आवंटन पर सरकार जागेगी और शिक्षा विभाग का जो निंद्रासन लगा हुआ है वो भी टूटेगा और स्कूल आवंटन पर बड़ी अपडेट देखने को मिलेगी। प्रयासों का जोरदार प्रहार होना ही चाहिए और 19 फरवरी अब की बार आर या पार करना ही हम सभी को होगा। अदरवाइज ऐसे ही डेटें आती रहेंगी, सोशल मीडिया पर भ्रामक खबरें फैलाई जाती रहेंगी कि इस डेट को स्कूल आवंटन होगा, उस डेट को ये होगा, वो होगा और नतीजा जीरो ही रहेगा। तो ये जो बड़े प्रयास और संघर्ष की तैयारी की गई, इसमें सभी की सहभागिता सुनिश्चित है। उम्मीद करते हैं कि सभी साथी इसमें अपनी सहभागिता दिखाते हुए स्कूल आवंटन को लेकर के जो आज की मीटिंग में बड़ा और महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है उसे सही साबित करते हुए सरकार पर दबाव बनाने का प्रयास करेंगे और सभी साथी हमारे जो हैं वो 19 फरवरी दिन सोमवार को लखनऊ 10 बजे हर हाल में उपस्थित होंगे।
साथियों, आज की मीटिंग में जो फैसला लिया गया है आप सभी के स्कूल आवंटन को लेकर के बेहतरीन फैसला है। उससे जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हमने पहले ही आप सभी को शेयर कर दी थी। लगातार हम सभी नौ चयनित शिक्षक साथियों जिनको नियुक्ति पत्र मिल चुका है वो सभी साथी अब एक हो जाएं और मेरी इस पोस्ट को ध्यानपूर्वक पढ़ें। ये टेलीग्राम पर हमने जानकारी शेयर की थी। आज जो भी मीटिंग हमारे को साथियों द्वारा हो रही है उसमें मुझे ए, मतलब नई चीजें पता है, लेकिन जो स्थितियां हैं उनको देखते हुए जो विचार था उसको डिस्कस किया गया था। यहाँ पर कोर्ट का काम है, सरकार करेगी, क्योंकि अब जिम्मेदारी सरकार की और हम लोगों का अब कोर्ट का इंतजार और कोर्ट कोर्ट का खेल नहीं खेलना है, क्योंकि अब कोर्ट का काम सिर्फ और सिर्फ सरकार का है। सरकार ने नियुक्ति पत्र दिया है और अब सरकार विद्यालय आवंटन कराए, बाकी चीजें सरकार को कैसे करनी वो सरकार सोचे। और वर्तमान की स्थिति को देखते हुए नियुक्ति पत्र प्राप्त कर चुके सभी 5000 प्लस साथियों को अब एक साथ होकर के एक दो दिन के लिए लखनऊ में अपने अपने नियुक्ति पत्र की फोटोकॉपी के साथ और एक एप्लीकेशन के साथ एक दिन लखनऊ में आकर शांतिपूर्ण पूर्ण तरीके से बैठ जाएं जाकर और किसी भी अधिकारी या मंत्री से नहीं मिलना, एक साथ पांच हजार साथी SCERT पर बैठ जाएं। ये जानकारी पहले ही मीटिंग से आ चुकी थी और उसी तरीके के कुछ न कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं आज की मीटिंग में और कुल मिलाकर के बेहतरीन डिसीजन लिया गया है, स्वागत एक डिसीजन लिया गया है। अब वो सभी साथी कोई बहानेबाजी नहीं करेंगे जिनके पत, हाथ में नियुक्ति पत्र है, उन सभी साथियों को जो डेट फिक्स की गई उसमें लखनऊ पहुंचकर स्कूल आवंटन के लिए किए जाने वाले बड़े प्रयास में अपनी सहभागिता सुनिश्चित करें और जल्द स्कूल आवंटन करा करके विद्यालय में अध्यापक के रूप में पहुंचे। तो ये बड़ी अपडेट थी आज की मीटिंग को लेकर के। फिलहाल आप सभी का 19 तारीख को लखनऊ में इंतजार रहेगा। देखना यह है कि पांच हजार चयनितों में से कितने लोग लखनऊ पहुंचते हैं, ये उनकी स्कूल आवंटन की दिशा और दशा दोनों तय करेगा। क्या आप वास्तव में नौकरी और स्कूल आवंटन चाहते हैं? आपकी संख्या से ये सारी चीजें क्लियर होने वाली है 19 तारीख को। अगर आप बिल्कुल सरकार और विभाग के भरोसे बैठे रहेंगे तो इसी तरीके से केवल और केवल इंतजार तथा आश्वासन ही मिलता रहेगा। जो फैसला लिया गया है उचित फैसला लिया गया है, सबकी सहमति और सुनिश्चित होनी चाहिए इसमें। अब किसी को इसमें कोई भी कमेंट निगेटिव नहीं आना चाहिए, क्योंकि बेहतरीन फैसला लिया गया है, कोई चंदा की बात नहीं की गई है, फैसला सबके हित के लिए लिया गया और इसलिए सभी का पार्टिसिपेशन अनिवार्य हो जाता है इस बड़े कार्रवाई को सुनिश्चित और अंजाम देने के लिए। तो कुल मिलाकर के बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती स्कूल आवंटन को लेकर के इको गार्डन में चयनितों की मीटिंग संपन्न हो चुकी है, महत्वपूर्ण फैसला लिया जा चुका है। सभी चयनित साथियों का 19 तारीख को एक तरीके से कह लीजिए स्कूल आवंटन पर शक्ति प्रदर्शन लखनऊ के अंदर लगा दिया गया है और देखना है किस तरीके से आप अपनी शक्ति का प्रयोग करते हुए अपने हक और अधिकारों के लिए सरकार पर दबाव बनाने में कामयाब होते हैं। ये चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएंगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।